नमस्कार, मैं हूँ आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
मंगलवार 22 नवंबर 2022, शुभ विक्रम संवत दो संवत्सर का नाम नल, शाके संवत उन्नीस हिजरी संवत चौदह मुस्लिम मास रबी उलसानी 26, अयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत, मास मार्गशीर्ष, पक्ष कृष्ण।
अब बात करते हैं आज की तिथि की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
शुभ तिथि त्रयोदशी जया संज्ञक तिथि प्रातः आठ बजकर पचास मिनट तक, तदंतर अंतरात्रि सूर्योदय पूर्व प्रातः छह बजकर चौवन मिनट तक चतुर्दशी रिक्ता संज्ञक तिथि। इसके सूर्योदय पूर्व ही अमावस्या तिथि प्रारंभ हो जाएगी। त्रयोदशी तिथि में चंद्रमा क्षीण है, चतुर्दशी में शुभ कार्यादि वर्जित है, अतः शुभ व मांगलिक कार्यादि के लिए दिन शुभ नहीं है।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र स्वाति चर व तिर्यन्मुख संज्ञक नक्षत्र रात्रि ग्यारह बजकर बारह मिनट तक, तदुपरांत विशाखा मिश्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है। स्वाति नक्षत्र में वैसे देवालय, वास्तु, मांगलिक, विवाहादि कार्य शुभ होते हैं, पर आज तिथियादि शुभ नहीं है।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएँगे आज का विशिष्ट योग।
योग सौभाग्य नामक नैसर्गिक शुभ योग रात्रि छह बजकर सैंतीस मिनट तक, तदंतर शोभन नामक नैसर्गिक शुभ योग है। करण वणिज नामकरण प्रातः आठ बजकर पचास मिनट तक, तदंतर भद्रा रात्रि सात बजकर बावन मिनट तक, इसके बाद शकुनी आदि स्थिर संज्ञक करण है।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज दोपहर एक बजकर इक्यावन मिनट पर सूर्यदेव सायन धनु में प्रवेश, संत ज्ञानेश्वर पुण्य दिवस, मास शिवरात्रि, मेला पुरमंडल देवी का स्नान, श्री बाला जयंती तथा राष्ट्रीय मार्गशीर्ष मास प्रारंभ।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा तुला राशि में संपूर्ण दिवारात्रि। दिशाशूल मंगलवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पश्चिम दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहुकाल मध्यमान से अपराह्न तीन बजे से साय साढ़े चार बजे तक राहुकाल वेला में शुभ कार्यारंभ यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और श्रेष्ठ चौघड़िए, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
शुभ मुहूर्त उपयुक्त शुभाशुभ समय, तिथि, वार, नक्षत्र व योगानुसार आज त्रयोदशी तिथि में अर्थात प्रातः आठ बजकर पचास मिनट से पूर्व यथा आवश्यक प्रसूति स्नान व हल प्रवहन आदि शुभ मुहूर्त है।
श्रेष्ठ चौघड़िए आज प्रातः नौ बजकर चौंतीस मिनट से दोपहर बाद एक बजकर बत्तीस मिनट तक क्रमशः चर लाभ व अमृत तथा दोपहर बाद दो बजकर इक्यावन मिनट से साय चार बजकर ग्यारह मिनट तक शुभ के श्रेष्ठ चौगड़िए हैं एवं दोपहर ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर चौंतीस मिनट तक अभिजीत नामक श्रेष्ठ मुहूर्त है, जो आवश्यक शुभ कार्यारंभ के लिए अत्युत्तम है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे, आज जन्म लेने वाले बच्चों के नाम रे, रो, ता, ती, तू आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि तुला है। तुला राशि के स्वामी शुक्र हैं। रात्रि ग्यारह बजकर बारह मिनट तक जन्मे जातकों का जन्म रजतपात से है व इसके बाद जन्मे जातकों का जन्म ताम्रपात से है। दोनों ही पाए शुभ हैं। सामान्यतः ये जातक व्यापार, व्यवसाय व नौकरी आदि में निपुण व होशियार होते हैं। अपने कार्यक्षेत्र में उत्तम लाभ व यश कमाने वाले होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग 30 वर्ष की आयु तक होता है। तुला राशि वाले जातकों को मान सम्मान व धनार्जन के अच्छे अवसर मिलेंगे।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन यह भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।